उनके आसिरवार लेते हुए आज एक भविश्वानी करने की हिम्मत कर रहा हूँ करो मेरी ये भविश्वानी ये है ये मेरी नहीं है इस पवित्र धर्ती के ताकत है कि मैं मरे मन में ये विचान आया है और इसलिए बोलने की हिम्मत कर रहा हूँ और मावजी महाराज की छमा मांग करके बोलने की हिम्मत कर रहा हूँ पूरे राजस्तान के लोग लिख करके रखे इस बार तो नहीं अब राजस्तान में कभी भी अशोग गहलोत की सरकार नहीं बनेगी कभी भी नहीं ये मावजी महाराज की धर्ती पर से बोले गए शब्द है और ये मावजी महाराज की धर्ती से बोला गया शब्द कभी गलत नहीं हो सकता है कॉंग्रेस के लोग जहां भी वोट मांगने जा रहे हैं वहाँ उनको एक ही जबाब मिल रहा है एक ही जबाब मिल रहा है लोग कहते हैं बच्चे बच्चे बोलते हैं भूडे बोलते हैं भुजुर्ग बोलते हैं भुरुद माताय बोल रही हैं महलाए कह रही हैं गैलो जी गैलो जी कौनी मिले भूड जी और अब तो ये बात राजस्तान में सोशल मीडिया में बच्चों में जैसे स्पर्धा चल पड़ी हैं हर घर से बच्चे वीडियो पर वाग के रखकर के सोशल मीडिया में डाल रहे हैं बच्चे भी बोल रहे हैं गैलो जी कौनी मिले भूड जी मेरे परिवार जनो